हेलो दोस्तों, नमस्कार। मेरा नाम है संदीप और आप सभी का वेलकम है नथिंग इम्पॉसिबल के यूट्यूब चैनल पर। आशा करता हूँ और उम्मीद करता हूँ आप सभी बहुत ही अच्छे होंगे। और आज के इस वीडियो में हम लोग UGC NET first paper में एग्ज़ाम 2023 के पॉइंट ऑफ व्यू से शिक्षण अभिवृत्ति वाले यूनिट से, जिसको इंग्लिश में Teaching Aptitude भी कहा जाता है, तो इस यूनिट को हम कवर कर रहे हैं और कई सारे टॉपिक को मैंने अभी आपको कराया है। लेकिन आज की इस वीडियो में हम जो है शिक्षण के जो चर हैं, जिसको इंग्लिश में टीचिंग वेरिएबल्स बोला जाता है, इसको हम कवर करने वाले हैं। चर क्या होते हैं वो भी मैं आपको बताऊंगा और शिक्षण के जो विभिन्न चर हैं उनको भी हम डिटेल में जानने का प्रयास करेंगे। बस आपको ये करना है कि वीडियो को स्टार्टिंग से लेके एंड तक देखना है और एंड तक पहुंचते पहुंचते आपको ये टॉपिक बहुत ही अच्छे तरीके से क्लियर हो जाएगा। बहुत ज़्यादा ये लंबा वीडियो नहीं होने वाला है, छोटा सा टॉपिक है और छोटा-छोटा वीडियो मैं आपको प्रोवाइड कर रहा हूँ ताकि आपको वीडियो को देखने में भी आसानी हो और एक से दो बार आप इसे ईजिली रिवाइज भी कर पाएँ। तो चलिए फ्रेंड, वीडियो को स्टार्ट करते हैं। देखिए फ्रेंड्स, यहाँ पर इस स्लाइड में सबसे पहले शिक्षण के बारे में कुछ महत्वपूर्ण बिंदु हैं, उसे जानते हुए चलेंगे। फिर उसके बाद से शिक्षण के चर के बारे में भी मैं आपको बताऊंगा। तो सबसे पहले देखिए, यहाँ पर मैंने गतिशील वातावरण एक मेंशन किया टॉपिक, इसके बारे में थोड़ा सा मैं आपको बता देता हूँ। देखिए यहाँ पर, आ, मैंने लिख रखा है कि शिक्षण एक निरंतर प्रक्रिया है। तो शिक्षण जो है एक निरंतर चलने वाली प्रक्रिया है। ऐसा नहीं कि स्कूल में ही आपका बस शिक्षण होता है, कॉलेज में ही आपका शिक्षण होता है। शिक्षण का मतलब किसी व्यक्ति के द्वारा जो है कुछ ऐसी चीज़ें जो आपको सिखाई जाती है, उसके बारे में बताई जाती है, तो वो भी आपका एक प्रकार से शिक्षण होता है। तो ऐसा नहीं कि बस आपको कॉलेज में टीचर ही सिखाते हैं, आपके घर में, समाज में, आप अपने आसपास बहुत सारी चीज़ें सीखते हैं। तो शिक्षण जो है एक निरंतर चलने वाली प्रक्रिया है जिसका मूल तत्व संचार है। अब देखिए मूल तत्व संचार कैसे है। अगर हमारे पास कोई ज्ञान है या कुछ भी हमारे मस्तिष्क में विचार है, अब हमें उसे दूसरे व्यक्ति तक पहुंचाना है, तो उसके लिए हमें क्या करना पड़ेगा, कम्युनिकेशन करना पड़ेगा, दूसरे व्यक्ति से संचार करना पड़ेगा। तो शिक्षण एक निरंतर चलने वाली प्रक्रिया है जिसका मूल तत्व संचार होता है। बिना कम्युनिकेशन के, बिना संचार के आप अपने ज्ञान का स्थानांतरण आगे या जो सामने व्यक्ति है वहाँ तक नहीं कर सकते, जो कि स्वयं भी गतिशील है। आ, मतलब यहाँ पर बोला जा रहा है कि आपका शिक्षण भी गतिशील है और इसका जो मूल तत्व संचार है वो भी गतिशील है। शिक्षण समय और स्थान के अनुसार बदलता रहता है। ये आप सभी को पता है कि शिक्षण समय यानी कि, अ, जो बच्चा होता है छोटा सा, उसको जो है एक समय पे अलग तरीके से टीचिंग या शिक्षण दी जाती है। फिर उसके बाद जब वो बच्चा मैच्योर्ड हो जाता है, बड़ा होता है, ट्वेल्थ में जाता है, ग्रेजुएशन करता है, कॉलेज में जाता है, तो उसको अलग तरीके से शिक्षण जो है किया जाता है और स्थान के अनुसार वो बदलता रहता है। ये भी आपको याद रखना है। तो उम्मीद करता हूँ समझ में आ रहा है आपको।
नेक्स्ट पॉइंट में मैंने बताया कि शिक्षण को प्रभावित करने वाले कई सारे जो है आपके फैक्टर्स हैं, जिसमें राजनीतिक कारक है, आर्थिक कारक है, मतलब ऐसे फैक्टर जो शिक्षण को प्रभावित करते हैं। अब देखिए आर्थिक कारक से ही मैं समझा देता हूँ थोड़ा सा एग्जांपल के तौर पे कि अगर कोई इंफ्रास्ट्रक्चर है, स्कूल मान लीजिए या कॉलेज है, तो अगर वहाँ पर फाइनेंस या पैसे की कमी है तो वहाँ पर वो मूलभूत सुविधाएँ जो है छात्रों को नहीं मिल सकती जहाँ पर बहुत ज़्यादा पैसा या फंडिंग हो रही होगी स्कूल या कॉलेज को। तो ये आर्थिक कारक भी बहुत बड़ा फैक्टर है आपका। अच्छे क्लासरूम आप बना नहीं पाओगे, अच्छे डेस्क वहाँ पे लगा नहीं पाओगे, जो टीचिंग हेल्पिंग मटेरियल्स हैं उसे आप जो है परचेज नहीं कर पाओगे। तो कई ये फैक्टर बहुत ज़्यादा इम्पेक्ट करता है आपके शिक्षण को। फिर उसके बाद से मनोवैज्ञानिक कारक है, शिक्षण की मनोदशा कैसे शिक्षक की है वो आपका मेन फैक्टर हो जाता है। फिर सामाजिक है, सांस्कृतिक है एवं तकनीकी कारक है। तकनीकी आपको पता है तकनीकी फैक्टर बहुत ज़्यादा इंपॉर्टेंट है। वर्तमान समय में ऐसे बहुत सारी तकनीक है जिनका इस्तेमाल शिक्षण में किया जाता है, चाहे आपका प्रोजेक्टर हो गया, डिजिटल बोर्ड हो गया, और भी कई सारे ऐसी तकनीक है जिनका इस्तेमाल करके टीचिंग को बहुत ही बेहतर बनाया जाता है। तो उम्मीद करता हूँ ये भी पॉइंट क्लियर हो गया आपका। अब नेक्स्ट पॉइंट में मैंने बताया कि शिक्षण वातावरण में मुख्य तीन प्रकार के चर माने जाते हैं जो एक दूसरे को प्रभावित करते हैं और एक दूसरे से प्रभावित भी होते हैं। तो याद रखना है कि शिक्षण वातावरण में जो है मुख्य रूप से तीन प्रकार के चर होते हैं जो एक दूसरे को प्रभावित करते हैं और एक दूसरे से प्रभावित भी होते हैं। तो अब देखिए यहाँ पर चर के बारे में मैं बता देता हूँ, थोड़ा सा चर को भी आपको यहाँ पर समझ लेना है। देखिए आपको याद रखना है कि चर को अगर हम सरल शब्दों में समझें तो इसका अर्थ यह होता है कि कोई ऐसी चीज़ जिसमें किसी एक या अन्य कारण से बदलाव आता रहता है, अर्थात कोई भी ऐसी चीज़ जिसका मान बदले उसे चर कहा जाता है। तो उम्मीद करता हूँ ये चर भी आपको क्लियर हो गया। तो अब यहाँ पर हम ये शिक्षण के जो चर हैं उसे जानने का प्रयास करेंगे। तो आइए हम अगली स्लाइड को देखते हैं। अब देखिए स्लाइड में जो शिक्षण के चर, चर हैं आपके variables of teaching, उसे हम जान लेते हैं। तो देखिए यहाँ पर मैंने सबसे पहले आपको बताया कि ऐसे तत्व जो शिक्षण प्रक्रिया को पूर्ण करने में सहयोग प्रदान करते हैं वो शिक्षण चर कहलाते हैं। चर तो आपको समझ में आ गया, ऊपर मैंने स्लाइड में आपको चर बताया कि चर क्या होता है। अब यहाँ पर याद रखना है कि शिक्षण के चर के अंतर्गत मैं ये सारा पॉइंट आपको बता रहा हूँ कि ऐसे तत्व जो शिक्षण प्रक्रिया को पूर्ण करने में सहयोग प्रदान करते हैं, यानी कि जो शिक्षण की प्रक्रिया चल रही है उसमें मदद करते हैं, उसमें हेल्प करते हैं, वो आपके शिक्षण चर कहलाते हैं। अब ये देखिए तीन टाइप से होते हैं। ये आपका एक स्वतंत्र चर होता है जिसको इंग्लिश में इंडिपेंडेंट वेरिएबल्स बोलते हैं, और दूसरा आपका आश्रित चर है जिसको डिपेंडेंट वेरिएबल्स बोलते हैं, और तीसरा आपका है हस्तक्षेप चर जिसको इंटरवेनिंग वेरिएबल्स यहाँ पर बोला जाता है। तो ये बात आपको याद रखना है। इस स्लाइड में जो याद रखने योग्य बात आपका है, शिक्षण का चर है। शिक्षण का चर किसे कहते हैं, याद रखना है कि शिक्षण प्रक्रिया को पूर्ण करने में अगर जो मदद करता है या सहयोग प्रदान करता है वो आपका शिक्षण चर कहलाता है। इसमें मैंने तीन प्रकार के चर आपको बताए, स्वतंत्र चर, आश्रित चर और हस्तक्षेप चर। अब इनको एक एक करके इनके बारे में डिटेल में समझते हुए हम आगे बढ़ते हैं। आइए अगले स्लाइड को देखते हैं। अब देखिए स्लाइड में सबसे पहले स्वतंत्र चर को हम जानेंगे। बहुत ही इजी वे में आपको समझ में आ जाएगा, बहुत ज़्यादा आपको दबाव देना नहीं पड़ेगा अपने मस्तिष्क को। अब देखिए यहाँ पर मैंने बताया कि शिक्षण प्रक्रिया में शिक्षक स्वतंत्र चर के रूप में कार्य करता है। वह छात्रों को यथासंभव पूर्ण अधिगम अनुभव प्रदान करने के लिए विभिन्न प्रकार के कार्य और गतिविधियों में व्यस्त रखता है। अब देखिए स्वतंत्र का मतलब पूरी तरीके से आज़ाद, उस पर किसी भी प्रकार का दबाव या मतलब कंट्रोल किसी का नहीं होता है, तो वो एक तरीके से आपका स्वतंत्र होता है। तो शिक्षक एक चर यहाँ पर है, तो स्वतंत्र चर की बात यहाँ पर की जा रही है। और देखिए अगर बोला जाए कि यहाँ पर छात्र जो है वो किस प्रकार का चर है, तो ये एक प्रकार से आश्रित चर है, क्योंकि ये शिक्षक पे पूरी तरीके से आश्रित होता है। शिक्षक जिस प्रकार से छात्रों को सिखाना चाहेगा उसी प्रकार से वो सीख पाएगा। तो याद रखना है कि शिक्षण की प्रक्रिया में शिक्षक स्वतंत्र चर के रूप में कार्य करता है। वह छात्रों को यथासंभव पूर्ण अधिगम अनुभव प्रदान करने के लिए विभिन्न प्रकार के कार्य और गतिविधियों में व्यस्त रखता है, उनको पढ़ाता है, लेक्चर्स देता है, आ, बहुत सारे वर्क भी देता है असाइनमेंट करने के लिए, ठीक है। तो ये सारी चीज़ें आपको याद रखना है। स्वतंत्र चर आपको अच्छे तरीके से क्लियर हो गया कि स्वतंत्र चर क्या है। यहाँ पर देखिए मैंने सब कुछ बहुत ही आसान तरीके से लिख रखा है, अदरवाइज़ नहीं समझ में आया तो आप कमेंट बॉक्स में बताइएगा, मैं वहाँ पर भी आपके प्रॉब्लम का सोल्यूशन करने का प्रयास करूँगा। बहुत बड़ा कोई प्रॉब्लम आपका होगा तो उसे मैं नेक्स्ट वीडियो में पुट डाउन कर लूँगा और वहाँ पर मैं आपको सॉल्व करके उसे बताऊँगा। आइए आगे इसमें देखते हैं। अब इसमें हमारा अगला है आश्रित चर। अभी हमने स्वतंत्र चर को देखा, तो जैसे कि मैंने आपको बताया ऊपर ही एग्जाम्पल देके मैंने बता दिया कि जैसे शिक्षक आपका स्वतंत्र चर है वो एक तरीके से पूरी तरीके से स्वतंत्र होता है और जिस प्रकार से वो पढ़ाना चाहता है, जिस शैली से या जिस भी सिद्धांत कह लीजिए, जिस नियम से, वो उस तरीके से पढ़ाता है और छात्र पूरी तरीके से उस पर आश्रित होता है। तो अब आश्रित चर के बारे में जैसे कि हम बात कर रहे हैं तो इसमें छात्र आश्रित चर माना जाता है, वह अपने शिक्षक पर निर्भर रहते हैं। ये आपका है, गलत है यहाँ पर, इस याद रखना है, निर्भर रहते हैं। इस शिक्षण प्रक्रिया में शिक्षक द्वारा निर्धारित सभी क्रियाएं, नियोजन, व्यवस्था और प्रस्तुतिकरण के अनुसार कार्य करना पड़ता है। तो अभी ऊपर मैंने जैसे कि बताया कि जो छात्र होता है वो आश्रित होता है। आश्रित का मतलब वो अपने हिसाब से कुछ कर नहीं सकता, जैसा शिक्षक चाहेगा, जो उसे पढ़ाएगा उसी प्रकार से पढ़ना होगा, जो उसे असाइनमेंट वर्क देगा उस असाइनमेंट को करना होगा। तो यहाँ पर छात्र पूरी तरीके से शिक्षक पर आश्रित होता है, इसीलिए छात्र यहाँ पर आश्रित चर है, याद रखना है आपको। शिक्षक के द्वारा जो भी क्रियाएं, जो भी नियोजन व्यवस्थाएं बनाई होती हैं उनको जो है छात्र को फॉलो करना होता है, अनुसरण करना पड़ता है। तो आई होप कि आश्रित चर भी आपको अच्छे तरीके से क्लियर हो गया होगा। आइए इसमें आगे देखते हैं। अगला जो हमारा इसमें हो जाएगा वो है हस्तक्षेप चर यहाँ पर, तो इसको भी हम थोड़ा सा समझ लेते हैं। देखिए इसमें मैंने बताया कि हस्तक्षेप शिक्षा में या फिर शिक्षण या शिक्षा जो प्रक्रिया है उसमें आपका पाठ्य वस्तु, शिक्षण विधियाँ, शिक्षण युक्तियाँ तथा शिक्षण समूह, व्यूह रचना आदि जो है हस्तक्षेप चर के अंतर्गत आते हैं। ये आपको याद रखना। जो आपकी पाठ्य वस्तु होती हैं, जो शिक्षण विधियाँ हैं, जो शिक्षण युक्तियाँ हैं जिनका हम इस्तेमाल करते हैं, जो शिक्षण समूह है और जो व्यूह रचनाएँ बनाई जाती हैं, ये सभी हस्तक्षेप चर के अंतर्गत आते हैं। इसके साथ ही साथ सामाजिक परिवेश में कई और चर भी हस्तक्षेप चर का कार्य करते हैं। हस्तक्षेप चर में शिक्षक और छात्र दोनों स्वतंत्र होते हैं। एक एग्जाम्पल के तौर पे मैं आपको इसको क्लियर करने का प्रयास करूंगा। याद रखना है आपको कि ये जितने भी चर के बारे में मैंने बताया, चाहे स्वतंत्र चर हो गया, आश्रित चर हो गया, हस्तक्षेप चर हो गया, ये सभी चर जो है एक दूसरे के पूरक होते हैं और सम्मिलित होकर जो शिक्षण प्रक्रिया होती है उसको पूर्ण करते हैं या संपन्न करते हैं। ये आपको याद रखना है। अब देखिए एक एग्जाम्पल के तौर पे यहाँ पर समझिए, जैसे एक चिकित्सक या डॉक्टर आप कह लीजिए, सबसे पहले रोगी व्यक्ति का जो है निदान करता है, यानी कि उसके रोग की पहचान करता है, डायग्नोज करता है, फिर उसके बाद उसका उपचार यानी कि ट्रीटमेंट जो है आरंभ कर देता है और बाद में समय-समय पर उसका जो है अवलोकन करता है, यानी बार-बार चेक करता है कि उसकी रोग को जो ठीक करने की प्रोसेस या प्रक्रिया वो किस प्रकार से चल रही है। वैसे ही कार्य जो है एक शिक्षक द्वारा किया जाता है कि जो छात्र होता है उनको सब कुछ जो पढ़ाया जाता है, कंटेंट जो है वो किस प्रकार से सीख रहा है, सीखने की प्रक्रिया उसकी कैसी है, कुछ बाधाएं आ रही हैं तो उसको कैसे दूर करना है, कैसे ठीक करना है। तो आई होप कि आपको हस्तक्षेप चर यहाँ पर समझ में आ गया। यहाँ की हस्तक्षेप की बात की जा रही है किसी कार्य में, जैसे ही मान लीजिए कोई आप कार्य कर रहे हैं, किसी व्यक्ति ने आपके कार्य में हस्तक्षेप कर दिया, तो उसी प्रकार से यहाँ पर आप इसको समझ सकते हैं। तो उम्मीद करता हूँ कि आपको अच्छे तरीके से यहाँ पर जो मैं शिक्षण के चर आपको बताया वो आपको अच्छे तरीके से समझ में आ गया होगा। छोटा सा टॉपिक था और मैं कोशिश यही करूँगा कि छोटा-छोटा टॉपिक जो है, मतलब बहुत बड़ा टॉपिक भी होगा तो उसे छोटा-छोटा करके आपको प्रोवाइड करूं और उसे क्लियर करने का प्रयास करूं। बहुत ज़्यादा लंबा वीडियो बनाने का कोई बहुत ज़्यादा फ़ायदा नहीं है, आ, क्योंकि मैंने देखा है आ, कि एक घंटे या दो घंटे या चार घंटे की भी मैं वीडियो बना भी देता हूं तो उसको आप लगातार नहीं देख पाओगे। अगर देख भी पा रहे हो तो उसका दस परसेंट इन्फॉर्मेशन आपके माइंड में जाएगा, ये आप सभी को पता है। तो इससे अच्छा है कि छोटा-छोटा टॉपिक जो है क्लियर करते हुए चलते हैं और पूरे यूनिट को कंप्लीट करते हैं।
बाकी आप मुझे कमेंट बॉक्स में लिखकर ज़रूर बताइएगा कि ये टॉपिक आपको कैसा लगा और आपको समझ में आया या नहीं आया, कुछ कमी रही या कुछ और भी इसमें बेहतर मैं कर सकता हूँ तो उसके बारे में भी आपके सुझाव मुझे आ, मिल जाएंगे तो वो काफ़ी ज़्यादा महत्वपूर्ण होगा। तो आप अपने सुझाव को जो है कमेंट बॉक्स में लिखकर मुझे ज़रूर बताएं। इसके साथ ही साथ वीडियो कहीं से भी अच्छा लगे तो आप इसे लाइक करके जो है हमें अप्रिशिएट कर सकते हैं। इससे थोड़ा सा मोटिवेशन बना रहता है ताकि हम कंटिन्यूअस ऐसे ही वर्क कर सकें। और आप वीडियो को शेयर कर दें मैक्सिमम दोस्तों के साथ ताकि उनको भी इस वीडियो से हेल्प मिल सके। लगे कि आपको कंटेंट काफ़ी ज़्यादा हेल्पफुल है तो ज़रूर शेयर करें, क्योंकि किसी भी प्रकार का चार्ज यहाँ पे नहीं लग रहा है, तो आपको फ़ायदा मिले तो दूसरों को शेयर करें, उनको भी फ़ायदा यहाँ पर मिल जाए। चैनल पे अगर आप नए हैं, पहली बार विजिट कर रहे हैं तो आप चैनल को सब्सक्राइब करें और बेल आइकन के बटन को आप प्रेस कर सकते हैं ऐसे ही इंपॉर्टेंट वीडियो की नोटिफिकेशन को पाने के लिए। अब देखिए एग्जाम कब होगा, फॉर्म कब से आएंगे, इन सभी की अपडेट इस चैनल पे आपको ऑथेंटिक वे में मिलेगी। इसके भी आप जानकारी अगर चाहते हैं तो भी आप चैनल को सब्सक्राइब करके बेल आइकन को प्रेस कर लें। तो आज के वीडियो में बस इतना ही, फिर मिलते हैं अगली वीडियो में कुछ और महत्वपूर्ण टॉपिक के साथ। तब तक के लिए जय हिंद, जय भारत।